पिसम अलाइब वक्मान महीं मैं सलाम वालेकम जी तो मैं आज आप लोगों के साथ कुछ चैनी कॉस्मेटिक की कुछ चीजें जो हैं आपके सब्सक्राइब करेंगी तो आपको किस वीडियो को लास तक देखेंगे काफी धर्फुल है आपके लिए ब्रैंड बहुत ही तो आपके सब्सक्राइब को पूरी आपके तेखेंगे गा मैंने सच आपके साथ इसका इसका शेयर करें तो चले आपस वीडियो को एंज्राइकरें और देखें एकर मुझे बताहिएगा क्या क्या था तो आपको कैसी लगी असलाम आलेकूम आपके सारसेफरास एड़े अ फू यह तो बेसीकली इन धे इनने दिफरेंगे हैं कुछ ग्लिटर वाले हैं कुछ ज्ल फिलिश वाले हैं दिसने जैलशाइन जैनिमÊ इने इंग्स एफेक सेफेट एड अने अम लिए अम कैलर एक्सपारट टो धे यह बटिएगी जाएब डिए घवीड़ा से यह इसका बिल्कुल फुल कवरज देती है नेल पर आपको बिल्कुल भी दूसरे कोट की जुरत नहीं पड़ती तो इस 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 सिंगल कोट और बहुत क्विक ट्राय होती है और बहुत इजी अप्रिकेशन इसकी यह इसका ब्रॉष है तो आपको बार बार जो है वो अपनी इस पॉटल में डिपी करने की जुरत नहीं है सेकंड थिंग आपको बता दुम यहां पर है क्या क्या नेल कलर्स हैं लिप्स्टिक्स हैं यह सारी ग्लिटर जो के यह अलो ग्लिटर के नाम से हैं और झालो प्रॉट इस उप्सलोट फ़र्टॉट्ट मीद तो यहां तो अपॉट रोट नहीं है अनिसलिस्पीकिंग मैंने हर ब्रांड का मेकप यूज किया बत इतना अच्छा ग्लिटर मैंने कभी नहीं देखा है विकरस बेस्ट पार्ट इस इसमें जो ग्लिटर है वो पूरे केक में आपको लीचे तक ग्लिटर मिलेगा और इस इस Micro Glitter तो जो बड़ा बड़ा glitter होता है वो बहुत cheap लगता है बहुत सस्ती quality का लगता है जिस price में यह मिल रहा है यह Micro Glitter इस इस दाइक अधर मेकप ब्रांड्स रही नेद टो step up their game यह मैंने लिया है और अब आपको बिताती हूं कि इसका pigment कितना जादा है just have a look मैंने अब तक जितने भी मेकप ब्रांड्स यूस की हैं मैंने इतना अच्छा glitter अब तक किसी ब्रांड का नहीं देखा so this is the pink one इसमें काफी सारे colors अविलेबन हैं मेरे पास जो इस वक्त हैं I really like this one this one is copper so I think मैं इसका भी एक और यह देखे मैंने जितना लिया है यह भी मेरे फिंगर पर बाकी है okay so this is the other one okay so this is the other one okay so this is the other one I mean it's a beautiful shade it's a beautiful shade yeah so it's very pigmented है इनका makeup जब ही आप makeup आई करते हैं सबसे important चीज जो आपको देखे ही होती है वो यही होती है कि क्या आप जो makeup आई कर रहे हैं उनका pigment कैसा है अगर वह products highly pigmented है उतने ही जादा वह price ही मिलेंगे इसका मतलब उतनी ही अच्छी quality के वह products है जबके अगर products highly pigmented नहीं है तो इसका मतलब के वह fake product में और एक अच्छे high quality product में यही difference होता है कि जो अच्छी quality के products होते हैं वह highly pigmented होते है I'll collect the packaging the black color is so cool this is the shade it's called natural and it's not like very powdery powdery especially on your face so yeah this is all about Jenny Cosmetics it's a very good brand at a very good price and honestly if you are a makeup freak and if you're looking for a good brand and looking for good quality products do give it a try and trust me everything right here I've tried and I give it like what 10 on 10 because just have a look this is amazing and ithni smoothly नहे लग रहा है and for a long lasting result आप इसको इसके यह perfect makeup fixer है this is gonna make this glitter last longer so honestly if you're looking for something just give it a try okay I've done this shade it's ivory and I'll use it here on my hand okay it's very smooth application okay this is how it looks like and I'm gonna blend it and I'm gonna blend it see how smoothly it's blending and it's gone it's not fake it's not fake hot smoothly यहे रहाँ बन्दोगी यहे रहाँ बन्दोगी यहे okay so what else do you want me to talk about let's talk about the lipstick okay let's pick this one this is the shade sand it's number 87 and I'm gonna show you how it looks use करने के बात so this is the shade I hope I hope को आपको यह जो है जानी का रिजी अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छे लगए तो इसे लाइक करें शेर करें सब्स्क्राइब करना में पूलें आपको इस तरह की वीडियो जो है बैल को प्रेस कर दें thanks for watching कि आपको इतना quality time निकालते हैं हमारी वीडियो इसको watch करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया इंशालला नेक्स व्लाग में नेक्स वीडियो में मुलाकात होगी तब तर अपना बहुत सारा खयार रुकिएगा अलाहाफिज